श्री चानक की कहते हैं कि दोश किसके कुल में नहीं है ऐसा कौन है जिसे दुखने नहीं सताया अवगुण किसे नहीं है सदेव सुखी कौन रहता है यह संसार दुखों का सागर है इस संसार में एक भी ऐसा विक्ति नहीं है जिसे दुख ना हुआ हो सभी वेक्तियों में कुछ न कुछ दुख, रोग एवं अवगुंड अत्वा कुछ न कुछ बुरी आदतें पाई जाती है इस अंसार में एक भी ऐसा वेक्ति नहीं है जो सदेव सुख ही रहता हूँ हर इंसान को किसी न किसी तरह के संकटों का, दुखों का, रोगों का, बुरी आदतों का सामना करना ही पड़ता है दुख और सुख तो साथ साथ लगे रहते हैं जैसे दिन और रात आगे श्री चानक के कहते हैं कि मनुश्य का चरित्र उसके खांदान को बताता है भाशन अर्थात उसकी बोली से उसके देश का पता चलता है विशेस आदर सत्कार से उसके प्रेम भाव का तथा उसके शरीर से उसके भोजन का पता चलता है आगे श्री चाना की समझाते हैं कि कन्या का बिवा अच्छे कुल में करना चाहिए पुत्र को विध्या के साथ जोड़ना चाहिए, दुश्मन को बिपत्ती में डालना चाहिए और मित्र को अच्छे कारियों में लगाना चाहिए श्रीचाने के समझाते हैं कि अपनी पुत्री का बिवा वर्पक्ष के खांदान को अच्छे तरह परक्कर ही करना चाहिए वह अपने पुत्र को अच्छी और उच्छ सिक्षा प्रदान करना चाहिए यदि सत्रू निकट आ जाए तो उसे बिपत्ति में डाल दें और अपने प्रियमित्र को हमेशा अच्छे और महत्पून कारियों में लगा कर रखें आगे समझाते हैं कि दुर्जन और सर्प के सामने आने पर सर्प का वरण करना उच्छित है ना कि दुर्जन का क्यूंकि सर्प तो सिर्फ एक ही बार डस्ता है लेकिन दुर्जन विक्ति आपको कदम कदम पर बार बार डस्ता ही रहता है इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें राजा खांदानी लोगों को ही अपने पास एकत्र करता है क्योंकि कुलीन अर्था अच्छे खांदान वाले लोग प्रानम में, मध्य में और अंत में राजा को किसी भी दिशा में नहीं त्यागते हैं चानक की समझाते हैं कि मूर्ख वेक्ती से हमेशा बचना चाहिए वह प्रत्यक्ष में दो पैरो वाला पशु है जिस प्रकार बिना आख वाले अर्थात अंधी वेक्ती को काटे भेड़िते हैं उसी प्रकार मूर्ख वेक्ती अपने कटू वह अज्ञान से भरे बचनों से हमें भेड़ता रहता है रूप और यौवन से संपन तथा उच्च कुल में जन्म लेने वाला वेक्ती भी यदी विद्या से रहित है तो वह बिना सुगन के फूल की भाती शोभा नहीं पाता है भाव यही है कि आदमी की शोभा उसके सुन्दर रूप यौवन वह उच्च कुल में जन्म लेने से नहीं होता है उसकी शोभा उसके ग्यान से होती है कोयल की शोभा उसके स्वर में हैं स्त्रीयों की शोभा उनके पती ब्रत धर्म में हैं, कुरुव वेक्ति की शोभा उनके ज्यान में होती है और तपस्वियों की शोभा उनके छमा में हैं यदि किसी एक वेक्ति को त्यागने से पूरे कुल की रक्षा होती है तो उस एक वेक्ति को छोड़ देना चाहिए पूरे गाउं की भलाई के लिए कुल को तथा देश की भलाई के लिए एक गाउं को और अपने आत्म सम्मान की रक्षा के लिए सारी प्रत्वी को छोड़ देना चाहिए आगे श्री चानक के कहते हैं कि उध्योग धंदा करने पर निर्धनता कभी नहीं रहती है प्रभु का नाम जपने पर पाप नस्ट हो जाते हैं चुप रहने अर्थात सहन सीलता रखने पर लड़ाई जगड़े नहीं होते हैं जो जाकता रहता है अर्थात सदेव सजग रहता है उसे कभी भी किसी भी चीज़ का भय नहीं सताता है आगे चाणकी समझाते हैं कि अती सुन्दर होने के कारण सीटा का हरण हुआ, अत्य थिक दान के कारण रावन का बान्धा गया, अर्थात सभी के लिए अती ठीक नहीं होती है, इसलिए हमें किसी भी चीज में अती नहीं करना चाहिए, हर चीज की एक सीमा होती है, मर्यादा ह सीमा से बाहर जाने पर प्राय नुकसान ही होता है आगे चाड़ के समझाते हैं कि समर्थ को भार कैसा वेवसाई के लिए कोई स्थान दूर क्या विद्वान के लिए विदेश कैसा और मधुर वचन बोलने वाले के लिए शत्रू कौन अर्थात जो विक्ति समर्थ है उसे नहीं देखता वह अपने लाब को देखता है इसी प्रकार विद्वान वेक्ती के लिए विदेश में भी लाखों मित्र हो सकते हैं और यदि कोई वेक्ती मीठा बोलता है अच्छा वाणी में बोलता है तो उसके कोई शत्रू नहीं होते हैं आगे समझाते हैं कि एक ही सुगंदित फूलवाले ब्रक्ष से जिस प्रकार सारा वन सुगंदित हो जाता है उसी प्रकार एक सुपुत्र से सारे कुल को सम्मानित कर देता है आगे कहते हैं कि आग से जलते हुए सूखे ब्रक्ष से सारा वन जल जाता है जैसे कि एक कुपुत्र से सारे कुल का नाश हो जाता है कुल का विनाश करने के लिए एक ही को पुत्र काफी होता है ठीक उसी प्रिकार जैसे एक जलता हुआ ब्रक्ष पूरे वन को जला कर खाग कर देता है आगेश्टी चानक के कहते हैं कि शोक और दुख देने वाले बहुत से पुत्रों को पैदा करने से क्या लाब है कुल को आश्रे देने वाला एक ही पुत्र सबसे अच्छा होता है जैसे महाभारत में ध्रस्टराष्ट के सो पुत्र थे पर सभी ने उन्हें दुख ही पहुचाया वे सभी महाभारत युद्ध के कारण वने जबकि पांच पांडवों ने धर्म के मार्क पर चलकर विजय प्राप्त की और वंच का नाम शुशोभित किया आगे समझाते हैं कि पुत्र से पांच वर्ष तक प्यार करना चाहिए उसके बाद दस वर्ष तक उसे दर्ण आदी देते हुए अच्छे कारियों की और लगाना चाहिए सोलवा साल आने पर मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए संसार में जो कुछ भी भला बुरा है उसका उसे ज्यान कराना चाहिए इस प्रकार एक पिता अपने पुत्र के जीवन को भली बाती सवार सकता है और उसे गलत मार्क पर बढ़ने से रोक सकता है आगे चाना के समझाते हैं कि देश में भयानक उपद्रो होने पर शत्रू के आकरमन के समय पर भयानक अकाल के समय दुष्ट का साथ होने पर जो भाग जाते हैं वही जीवित रहता है मतलब समझने का ताथ पर यह है कि यदि ऐसी कंडिशन आपके लाइफ में आती है तो उस कंडिशन में भागना ही सही फैसला होगा जिनके पास धर्म, अर्थ, काम और मूक्ष इनमें से कुछ भी नहीं होता है उसके लिए जन्म लेने का फल, खीवल, म्रत्य ही होता है आगे चानक समझाते हैं कि जहां मूर्खों का सम्मान नहीं होता जहां अन्भंडार सुरक्षित रहता है जहां पति पत्मी में कभी जगड़े नहीं होते, वहां लक्षमी बिन बुलाई ही निवास करती है भाव यह है कि जिस देश में मूर्खों की जगए विद्वानों का सम्मान होता है, जहां समुचित अन्भंडार रहता है जहां परिवार और घर ग्रेस्ती में प्यार बना रहता है, वहां सुक और सम्रदी बराबर बनी रहती है